आप देख रहे हैं S.K.K. न्यूज S.K.K. न्यूज में आपका स्वागत है मैं अनामे का दिन भर के बड़ी खबरों के साथ वैशाली जिला अंतरगत जंदाहा थानाक शेत्र के महिसोर गाउं के लोगों ने पानी की किलत को लेकर सड़क पर उतर गए जंदाहा मुस्री गरारी इनिच 322 मुख्य मार्ग को महिसोर योगी बाबा चौप के निकर जाम कर दिया आक्रुशित प्रामीनों का कहना था कि मुख्य मंत्री नलजल योजना के तहत राज्य के मुख्य मंत्री ने सभी घरों में पानी देने का वादा किया था लेकिन जिस से हम लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है। प्रामीनों का आरोप है कि मुख्य एवं वार्ग सदस्य इस योजना का लाब हम लोगों को नहीं देना चाहते हैं। सुचना पर जंदा हाथाना पुलिस मौके पर पहुं चाक्रोशित रामीनों को समझा बुझा कर जाम को हटा दिया गया। इस संबंद में पंचायत के मुख्या रतनेश कुमार सिंग से पूछे जाने पर उन्होंने बताया कि इस पंचायत के वार्ग संख्या 11 एवं 12 में सरकार द्वारा नलग जल योजना अभी तक चाइनीत नहीं हुआ है। जिसके कारण नल जल का कार्य शुरू नहीं हो हो सका है। जिसके कारण ब्रामीरों को पीने का पानी का खिलत है। जनता आके घर बैठ जाता है। कुछ जनता है हर पसाथ पंचायत के बगल में वह पसाथ पंचायत से पानी ले लेता है। जोदर नमर्वाट सदसे से बोला कि आप पाइपलाइन क्यों नहीं करा रहा है। वो बोले कि हमने मुख्या को चेक काटके ने दिया है। और हमको मुख्या भी तक पैसा को निकासी करके नहीं दे रहा है तो हम कहां से पाइप करन करें। और तेरह नमर्वाट के समस्या तो आज तीन साल से परी हुई है कि उसका सर्व से बुल हुआ। उसका पैसे ही नहीं है। उसका पैसा मुख्या के अंदर हो गया। वीडियो साहब के द्वारा जब हमने कंप्लेन किया। वहां से भी कुछ नहीं हुआ ....